अभी तक की सबसे बड़ी ख़बर स्कॉर्पियो में आग लगने से उसमें बैठे तीन लोग जिंदा जल गए दो लोग की गाड़ी के अंदर ही जल कर मौत हो गई जबकि दम तोड़ दिया हाथता सराइब ओपी थाना छेतर के निजामपूर गाँ में हुआ है आसपास मौजूद लोग ने बताया कि सोमवार की सुबर करीब दो बजे तेज रफ्तार अनियंति स्कॉर्पियो एक विजली के पोल से टकड़ा गई गाड़ी की रफ्तार असी से ज्यादा बताई जारी है हाथसे के बाद स्कॉर्पियो में भीशड आग लग गई इस घटना में चालक समे तीन लोग की दर्दनाक मौत हो गई हाथसा में अब तक केवर एक युवक की पाचान हो पाई है जबकि बुरी तरह से जल जाने के कारण दो लोगों की सिनाखत नहीं हो पाई है जिरो रिपोर्ट एट उजट बिहार न्यूज